आज ही के फ्रंट पेज पर एक बहुत ही बेहतरीन आर्टिकल है और ये आप लोगों को एक बार बैठकर ऐसे आर्टिकल को अच्छे से कवर कर लेना चाहिए, क्योंकि ये आर्टिकल ऐसे होते हैं जो कि दर महीने दर महीने आप लोगों को देखने को मिलते हैं। तो अभी हम लोग यहाँ पर समझते हैं कोर सेक्टर के बारे में। स्टील हो गया, सीमेंट हो गया, ठीक है, कोयला हो गया, रिफाइनरी प्रोडक्ट हो गया, इलेक्ट्रिसिटी हो गया, क्रूड ऑयल हो गया, नेचुरल गैस हो गया। तो यहाँ पर अगर इस तरीके से देखोगे तो कोई बढ़ रहा है, कोई घट रहा है। तो अगर मैं बोलूं आप लोगों ने सबसे बेस्ट पढ़ाई कौन से साल में की है, दसवीं में की है, बारहवीं में की है, ग्रेजुएशन में की है, या फिर अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद में की है। आज ही के फ्रंट पेज पर एक बहुत ही बेहतरीन आर्टिकल है और ये आप लोगों को एक बार बैठकर ऐसे आर्टिकल को अच्छे से कवर कर लेना चाहिए, क्योंकि ये आर्टिकल ऐसे होते हैं जो कि दर महीने दर महीने आप लोगों को देखने को मिलते हैं। कुछ रिपोर्ट्स, कुछ डेटा हर महीने आता है, तो अगर एक बार आप लोग उसको सिस्टमेटिक वे में तैयार कर लेंगे तो फिर कोई प्रॉब्लम आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। तो आप लोग अच्छे से इसको एंजॉय करिएगा ताकि आप लोग चीजों को ध्यान से रख सकें। एक इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं मैं अभी <laughs> कई बार ना <laughs> जैसे कि दोस्त हैं, बातें होती रहती हैं, कह रहा है कि दीपावली वाले दिन भी लेक्चर लोगे? मैंने कहा हाँ भाई लेक्चर तो लूंगा। मैंने कहा क्या हुआ? कह रहा बच्चे आएंगे पढ़ने के लिए। <laughs> मैंने कहा अरे वो मेरे परिवार के बच्चे हैं, <laughs> वो सीरियस बच्चे हैं, जरूर आएंगे। तो कह रहा है कि देखता हूँ आज कितने बच्चे आएंगे पढ़ने के लिए। <laughs> मैंने कहा ठीक है दिखाते हैं। <laughs> तो आप लोग देखो इससे ना मतलब मुझे मेरे अंदर भी कॉन्फिडेंस रहता है अगर किसी से मैं बात करता हूँ तो मतलब आप लोग कितने सीरियस हो अपने एग्जाम को लेकर, ठीक है। तो मतलब लगता है कि टीचर का सीरियसनेस जो है वो बच्चों से और ज्यादा डिसाइड हो जाता है। अगर बच्चे इतने सीरियस हैं तो नहीं कहते टीचर तो अच्छा पढ़ाता है नहीं पढ़ाता है, पर अगर बच्चे पढ़ना चाहें टीचर से तो बच्चे अपने आप निकाल लेते हैं टीचर के अंदर से, एक तरीके से टीचर को इस तरीके से रखते हैं। तो वो चीज आप लोग समझ सकते हैं। चलिए देखते हैं आज कितने बच्चे आएंगे। तो <laughs> मतलब टारगेट है कि वन थाउजेंड तो हम लोगों को क्रॉस करना है, ठीक है। तो मुझे लगता है देखते हैं वन थाउजेंड क्रॉस करेंगे कि नहीं करेंगे, पर मुझे आशा है कि आराम से कर देंगे, क्योंकि अभी देखूं अगर मैं तो लगभग साढ़े छह सौ तो अभी आ चुके हैं। चलिए अच्छी बात है, इसी तरीके से अपना मोटिवेशन बनाए रखिए और टारगेट को अचीव करते हैं, ठीक है। पेज नंबर वन और पेज नंबर बारह पर देखने को मिलेगा। सबसे पहले कोर सेक्टर का मतलब क्या होता है। जैसे आप लोगों के लिए कोर क्या है, आप लोगों के लिए कोर है अगर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो एनसीईआरटी। कोई इंसान अगर एनसीईआरटी को ढंग से कवर कर ले तो ये समझो उसने अपनी मैक्सिमम चीजें कवर कर ली हैं, क्योंकि वो फाउंडेशन है आप लोगों का। कोई भी टॉपिक पढ़ोगे तो उसका बेस आप लोगों को एनसीईआरटी में मिल जाएगा। इकोनॉमी पढ़ लो, हिस्ट्री पढ़ लो, ज्योग्राफी पढ़ लो, पॉलिटी पढ़ लो, तो हर एक चीज आप लोग को एनसीईआरटी में मिल जाएंगी। तो एनसीईआरटी क्या हो गया, एनसीईआरटी फाउंडेशन हो गया उस चीज के लिए। तो इसी तरीके से हमारे देश की इकोनॉमी के लिए फाउंडेशन क्या है, ये कोर सेक्टर है। और ओनली हमारे देश की इकोनॉमी के लिए नहीं, दुनिया में अगर कहीं भी जाओगे कुछ ना कुछ कोर सेक्टर डिसाइड कर लेते हैं कि हाँ सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, ये आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं, ठीक है। तो अभी हम लोग यहाँ पर समझते हैं कोर सेक्टर के बारे में। कोर सेक्टर में नॉर्मली यहाँ पर इस आर्टिकल में क्या बताया गया कि ओवरऑल कोर सेक्टर की जो परफॉर्मेंस है, अगर अभी देखोगे तो यहाँ पर ये डाउन हुई है, यानी कि 0.83 हुई है यहाँ पर अगर अगस्त के महीने में देखोगे।
जो इंडस्ट्री ऑफ़ कोर सेक्टर है, इसने यहाँ पर थोड़ा सा डाउन किया है। हाउएवर अगर ईयर ऑन ईयर देखोगे तो बढ़ा है, पर लेकिन फ़िलहाल के पिछले कुछ दस अगर महीनों में आप लोग देखोगे तो डाउन हुआ है। यानी कि अभी थोड़ा सा कॉन्ट्रैक्शन आप लोगों को देखने को मिला है इसके अंदर में यहाँ पर। अगर देखोगे सेक्टर वाइज परफॉर्मेंस यहाँ पर तो आप लोगों को पहले कोर सेक्टर के बारे में पता होना चाहिए, जैसे स्टील हो गया, सीमेंट हो गया, ठीक है, कोयला हो गया, रिफाइनरी प्रोडक्ट हो गया, इलेक्ट्रिसिटी हो गया, क्रूड ऑयल हो गया, नेचुरल गैस हो गया। तो यहाँ पर अगर इस तरीके से देखोगे तो कोई बढ़ रहा है, कोई घट रहा है, तो अलग-अलग तो आप लोगों को रटना नहीं है कौन सा कितना बढ़ रहा है कितना घट रहा है, क्योंकि ये तो चेंज होता रहता है डेटा। पर लेकिन टोटल कोर सेक्टर कितने हैं और उनका क्या इंपैक्ट पड़ रहा है उसके बारे में मैं आप लोगों से बात करूँगा। और यहाँ पर ये डेटा रिलीज किसके द्वारा किया जाता है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों का बनता है, क्योंकि इसके बेसिस पर पता चलता है कि हमारे देश की अर्थव्यवस्था कैसी होने वाली है। तो इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन जो है उसके बारे में बात की जा रही है, तो ये किसके द्वारा रिलीज किया जाता है, तो यहाँ पर ये फिगर सितंबर की जो है रिलीज की जाती है, यहाँ पर ये रिलीज की जाएँगे आने वाले टाइम में नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस के द्वारा, जिसको शॉर्ट फॉर्म में आप लोग एनएसए बोलते हो। यानी कोई पूछे कि इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन कौन रिलीज करता है, तो भाई आँख बंद कर कर बोल देना कि भाई एनएसओ रिलीज करता है। और ये एनएसओ जो है हमारे देश के अंदर में डेटा को इकट्ठा करने के लिए जाना जाता है कि कैसे कैसे हमारे देश के अंदर में कहां कहां से डेटा हम लोग इकट्ठा करके लेकर आते हैं। अभी जैसे आप लोगों से बात करें तो यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था ग्रीन स्टील के बारे में कि भाई ग्रीन स्टील कैसे बनाई जाती है, ठीक है, कोयले के बारे में कई बार पूछ लेते हैं, तो आप लोगों से कोर सेक्टर के बारे में घुमा फिराकर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये एक ऐसी स्लाइड है जो आप लोगों को अब तो याद हो गई होगी, इतनी बार मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखा चुका हूँ। और अगर एग्जाम का पेपर उठाकर देखोगे तो बकायदा क्वेश्चन है आप लोगों को इनके वेटेज के बारे में कि किसका कितना वेटेज है। जैसे अगर आप लोग पढ़ाई करेंगे तो आप लोगों को एनसीईआरटी को कितना वेटेज देना है, आप लोगों को अपनी स्टैंडर्ड किताबों को कितना वेटेज देना है, ताकि आप लोग अपनी पढ़ाई को अच्छे से लेकर चल सके। ऐसे ही वेटेज है यहाँ पर स्टील, सीमेंट और फर्टिलाइजर और इलेक्ट्रिसिटी का सबका वेटेज देखने को मिलेगा। अगर मैं बोलूं कि आप लोगों के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है आज की डेट में, अगर आप लोगों को पढ़ाई करनी है तो सबसे इंपॉर्टेंट आज की डेट में आप लोग है अपने टाइम को इफेक्टिवली यूटिलाइज करना, और उसमें सबसे ज्यादा टाइम किसको देना है, फाउंडेशन बनाने के लिए एनसीईआरटी को। तो एनसीईआरटी को सबसे ज्यादा वेटेज आप लोगों को देना चाहिए। पीवाईक्यूज पुराने क्वेश्चन पेपर को फिर आप लोगों को वेटेज देना चाहिए, और इसी के साथ में अपने सिलेबस को समझकर ये तीन आप लोगों के बेसिक हैं यहाँ पर, पीवाईक्यूज, एनसीईआरटी और आप लोगों का सिलेबस। तो यहाँ पर ये तीन क्या हो गए आप लोग के कोर सेक्टर हो गए आप लोगों की पढ़ाई के। अगर ये इंसान ढंग से लेकर चल रहा है तो ये समझो उसका सिलेक्शन कोई रोक नहीं सकता है। ऐसे ही हमारे देश के अंदर में कोयला, इसी के साथ में कच्चा तेल, यहाँ पर नेचुरल गैस, रिफाइनरी जो कच्चे तेल को इस्तेमाल कर कर यहाँ पर मिट्टी का तेल, डीजल, पेट्रोल, ग्लिसरीन ये बनाते हैं। साथ ही साथ में स्टील हर जगह इस्तेमाल होता है। अभी एक वीडियो एक बच्चे के द्वारा शेयर की गई, यूके यानी कि यूनाइटेड किंगडम के अंदर में अगर आप लोग देखोगे, वहाँ पर एक ट्रेन पर खड़ा हुआ था एक भारतीय मूल का इंसान और उसने देखा कि जो ट्रेन की पटरी होती है, ट्रेन की पटरी पे नीचे लिखा होता है टाटा स्टील। मतलब यूके के अंदर में ट्रेन की जो पटरियाँ बनी हुई हैं वो टाटा कंपनी की स्टील के द्वारा यहाँ पर बनाई गई है, यानी कि टाटा स्टील के द्वारा बनाई गई है। तो इससे आप लोग समझ सकते हैं हमारे देश की जो स्टील है वो यहाँ पर विदेशों में भी आप लोग यहाँ पर इसको एक्सपोर्ट करते हुए यहाँ पर नजर आते हो, ठीक है। सीमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर कुछ भी बनाना है बिना सीमेंट के पॉसिबल नहीं होगा। एग्रीकल्चर जो कि हमारे देश के अंदर में सबसे ज्यादा लोगों को काम में लगाए हुए आज की डेट में, उसमें फर्टिलाइजर के बिना कुछ नहीं होने वाले हैं। और सबकी मम्मी है यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी, बिना इलेक्ट्रिसिटी के तो भाई साहब नींव चलनी ही चलनी नहीं है। तो यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी आप लोगों को सबसे टॉप पर रखनी है। तो इनको वेटेज क्या क्या दिया गया है तो ये मैं आप लोगों को यहाँ पर बताता हूँ। यहाँ पर याद रखना पेट्रोलियम और रिफाइनरी प्रोडक्शन को सबसे ज्यादा वेटेज आज के डेट में दिया गया 28%, इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिसिटी 19% या फिर 20 बोल सकते हैं पूरा। स्टील हो गया यहाँ पर 17.92, कोयला हो गया 10.33, क्रूड ऑयल कच्चा तेल ये हो गया 8.98, नेचुरल गैस यहाँ पर 6.88, सीमेंट 5.37, फर्टिलाइजर को सबसे कम यहाँ पर वेटेज दिया गया है 2.63। तो ये जो पर्टिकुलर डेटा है ये हमारे देश के अंदर में आठ कोर इंडस्ट्री का डेटा आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये जो आठ कोर इंडस्ट्री है इनका ये डेटा आप लोगों के सामने मैंने रख दिया। तो ये जो पर्टिकुलर डेटा है जब इसको इकट्ठा करते हैं, एक पुड़िया में बांधते हैं, इसका एक बंडल बनाते हैं और फिर हम लोग अपना इंडेक्स तैयार करते हैं, इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, जो कि मैंने बताया अभी आने वाले टाइम में प्रस्तुत किया जाएगा। उसके अंदर में ये आठ कोर सेक्टर अकेले, मतलब आधे आधे में गाम और आधे में बेसिकली राम, वो आप लोगों ने कहावत सुनी होगी। तो ये आठ कोर सेक्टर अकेले इसके अंदर में 40% अपना वेटेज रखते हैं। यानी कि अगर इन आठ कोर सेक्टर को हम लोग हटा दें तो ये समझो 40% काम हम लोगों ने साइड में उठा के रख दिया, इसके बिना काम नहीं चलेगा। तो इसलिए यहाँ पर अगर मैं बोलूं आप लोगों ने सबसे बेस्ट पढ़ाई कौन से साल में की है, दसवीं में की है, बारहवीं में की है, ग्रेजुएशन में की है, या फिर अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद में की है, तो सबसे बेस्ट पढ़ाई कब की है आप लोगों ने? तो आप लोग बताइए सबसे बेस्ट पढ़ाई कब की है, या फिर सबसे वर्स्ट पढ़ाई कब की है आप लोगों ने? तो एक तो हो गया सबसे बेस्ट, एक हो गया सबसे वर्स्ट। तो ना तो आप लोगों का नेचर ये वर्स्ट वाला है, ना ही आप लोगों का ये नेचर बेस्ट वाला है। एक है कि एवरेज तरीके से पढ़ते रहना, कॉन्टिन्यूअसली चलते रहना, तो वो होगा आप लोग का नेचर जो कि आप लोग करते हैं। बेस्ट कब करेंगे जब प्रेशर आ गया, वर्स्ट कब करेंगे जब दिमाग खराब हो गया। पर लेकिन नेचर कैसा है कि हाँ कितना एवरेज आप लोग पढ़ लेते हो, तो वो होगा जो कि बेस बनाया जाता है उस इंसान का कि बेस क्या है, कि भाई ये इतना तो नॉर्मली इंसान पढ़ ही लेता है, ठीक है। तो इसी तरीके से एक बेस तैयार किया जाता है, तो अपने बेस से ऊपर बढ़ना होता है, तो इसका मतलब पॉजिटिव वे में जा रहे हैं कि कुछ भी हो जाए यार मैं डेली का छह घंटे तो पढ़ता ही हूँ, ठीक है। तो छह घंटे तो मिनिमम बेस अपना बेस हो गया, तो छह महीने छह घंटे तो बंदा पढ़ता ही है। अब कभी हो सकता है कि ये चार भी हो जाए, वर्स्ट कंडीशन हो, और बढ़िया कंडीशन बने तो यहाँ पर दस भी हो जाए। तो यानी कि इसका बेस जो है वो छह घंटे है।
ऐसे ही यहाँ पर सेक्टर का बेस निकाला जाता है और हमारे देश के अंदर में कि सबसे बेहतरीन सेक्टर कब परफॉर्म कर रहा था, सबसे वर्स्ट कब परफॉर्म कर रहा था और एवरेज कब चल रहा था। तो पहले तो 2004-5 हुआ करता था, यहाँ पर फिर आगे इसको चेंज किया गया और चेंज कर कर 2011-12 कर दिया कि इसके बेसिस पर देखते हैं कि सेक्टर ऊपर जा रहा है कि नीचे जा रहा है। तो ये चीज आप लोग ध्यान रखना, ठीक है। एक छोटी सी बात, हालाँकि मैंने उस दिन ही बताई थी, जर्मनी वाला आर्टिकल डिस्कस किया था। हमारे देश के अंदर में जो स्टील है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और याद रखना, राउरकेला जर्मनी के अंदर में, हमारे देश के अंदर में, उड़ीसा के अंदर में जर्मनी की हेल्प से बनाया गया था, ठीक है। तो पहले हमारे देश के अंदर में जब इंडस्ट्रीज हम लोगों ने स्टार्ट की तो हमारी इतनी क्षमता नहीं थी कि हम लोग अपने आप से चीजों को लेकर चल सकें, तो विदेशी कंपनियों की हेल्प से हम लोगों ने ये काम करने स्टार्ट किए थे, तो उनमें आप लोग समझ सकते हैं। तो रसिया से किया हम लोगों ने यहाँ पर, ये बेसिकली भलाई, ये आप लोगों का भिलाई के देखने को मिला छत्तीसगढ़ के अंदर में। इसी के साथ में दुर्गापुर 1962 में, ये मैच करने के लिए क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा चुका है, इसलिए स्लाइड में कई बार आप लोगों को दिखा देता हूं ताकि आप लोग इसको याद में रख सकें, ठीक है। <laughs> एलकेजी में सबसे बेस्ट पढ़ाई की <laughs> तेरी की। <laughs> चलिए, बाकी ये भी याद रख लेना किस किस स्टेट में सबसे ज्यादा स्टील के प्लांट आप लोगों को देखने को मिलते हैं, क्योंकि कई बार क्वेश्चन आप लोगों से बन जाया करते हैं। और सबसे बड़ी बात क्या है, आप लोगों से आयरन और स्टील के बारे में मेंस के अंदर भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं आप लोगों से। अभी ना जैसे आप लोगों की दीपावली कंप्लीट होगी, और खासकर आप लोगों में कोशिश करूँगा मंडे से या फिर ट्यूसडे से, ठीक है, मतलब आगे जैसे आप लोगों की दीपावली कंप्लीट होती है तो संडे जो है वो 3 तारीख का है, तो 4 या फिर 5 तारीख से मैक्सिमम आप लोगों को एक पैटर्न में चेंज देखने को मिलेगा, और वो अच्छा चेंज होगा जो कि आप लोगों के एग्जाम को और प्रोडक्टिव बनाएगा। वो क्या-क्या चेंज होंगे तो मंडे तक वेट करिएगा, कुछ और चीजें ऐड करने जा रहा हूं मैं, ठीक है, जिससे आप लोगों को मजा आएगा, आप लोगों का लेक्चर और ज्यादा इफेक्टिव आप लोगों को देखने को मिलेगा। और एक न्यूज़पेपर शानदार तरीके से कवर करना ये सबसे बेस्ट होता है। इधर उधर ज्यादा टेंशन में मत रहा करो, ये छूट गया वो छूट गया, कुछ नहीं छूटेगा अगर तसल्ली में माइंड को शांत रखकर चलोगे। जब स्टार्ट करता है ना बच्चा नई नई प्रिपरेशन, तो वो भाई साहब दिमाग खराब रहता है उसका, कभी ये किताब उठाएगा, कभी ये उठाएगा, कभी वो उठाएगा, उसको बेचैनी रहती है शरीर के अंदर में। जब ये समझो कि आप लोग के मन के अंदर से बेचैनी खत्म हो गई, तो इसका मतलब आप लोग ये समझ लो कि अब आप लोग को पता चल गया कि आप लोग को फोकस कहाँ करना है, वरना किताबें इकट्ठे करते रह जाओगे और भाई साहब पीडीएफ इकट्ठी करते रह जाओगे। सर पीडीएफ नहीं मिल रही, पीडीएफ नहीं मिल रही, डाल तो दी सारी की सारी मंथली पीडीएफ डाल दी है टेलीग्राम पर। अब देखूँगा कितने सारे पढ़ने वाले हो आप लोग, पढ़ लो उनको उठाकर। चीजों को कोशिश किया करो कि <laughs> इकट्ठा करके एक्यूमुलेट मत किया करो। करंट अफेयर एक ऐसी चीज है जो रेगुलर खत्म करनी पड़ेगी, आज नहीं करोगे कल आएगा, कल नहीं करोगे परसों आएगा, परसों तरसों आएगा। एक बार को स्टेटिक पोर्शन थोड़ा सा रख दो अगर टाइम नहीं मिल रहा है, पर लेकिन करंट मत छोड़ो क्योंकि डेली नया आएगा, और इसको अगर छोड़कर चलोगे तो दिक्कत में पड़ जाओ, क्योंकि मेंस अगर उठाकर देखोगे तो 90% क्या मतलब पूरा आप लोग बोल सकते हैं कि मेंस अगर देखोगे वो इसी के ऊपर में टिका रहता है करंट के ऊपर में, और वही आप लोगों का सिलेक्शन कराता है। तो ये चीज हमेशा ध्यान रखो, ठीक है। आगे चलते हैं, एक काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल मैं आप लोगों से डिस्कस करूँगा जिससे आप लोग चीजों को अंडरस्टैंड भी कर पाओगे कि किस तरीके से चीजें आखिर चल रही हैं देश के अंदर में, और आप लोग की क्या रहे, आप लोग अपनी राय बताइएगा।